तो भाई नमस्कार सभी को। तो कैसे हो आप सब? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे, बहुत बढ़िया से होंगे। तो ये हमारी जो हिंदी की क्लासें चल रही हैं उसमें हिंदी का हमने एक चैप्टर पढ़ लिया sandhi. अब ये sandhi का दूसरा पार्ट है जिसमें सब तक जो पहला पार्ट था उसमें हमने स्वर sandhi पढ़ा और ये भी हमारा है व्यंजन sandhi. ठीक है, तो शुरू करते हैं भाई। व्यंजन sandhi यानी कि जो पहला पार्ट था उसमें हमने स्वर sandhi पढ़ी, तो उसमें स्वरों के मिलन से जो भी विकार उत्पन्न होगा तो उसको बोले थे हम स्वर sandhi. लेकिन यहाँ पर क्या है, व्यंजन के साथ व्यंजन के साथ या तो व्यंजन मिले या स्वर मिले और उनके अंदर जो भी विकार उत्पन्न हो, जो भी परिवर्तन आवे, जो भी बदलाव आवे, तो उसको हम क्या बोलेंगे, व्यंजन sandhi. ठीक है, तो स्वर तो ये थे हमारे और व्यंजन ये हैं <clears throat> ये सारे। ठीक है, तो ये सभी व्यंजन हैं। तो इसमें है व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आए तो उनके मिलने से जो विकार उत्पन्न होगा तो उसको हम बोलेंगे व्यंजन sandhi. ठीक है, अब इसके कुछ नियम हैं व्यंजन sandhi में, जैसे कि जो क वर्ग है, क वर्ग यानी कि जो हम sandhi viched करेंगे या sandhi को जब sandhi बनाओगे उसकी हम, तो क्या होगा, जैसे दो अक्षर है, ये दिग्गज है, दिग्गज। ठीक है, तो इसमें जो पहले वाला है उसका जो अंतिम अक्षर है वो व्यंजन होगा और जो पिछले वाला है इसका अंतिम अक्षर या तो स्वर हो या व्यंजन हो। तो जो यदि लास्ट में क वर्ग क्या है कोई, ठीक है, क वर्ग है, तो उसका जो बदलेगा यहाँ पर आकर वो क हलंत में तो आधा होगा, हलंत के बाद जो है हलंत आएगा तो वो आधे अक्षर में उसको चेंज करेगा, तो क जो है वो ग में परिवर्तन हो जाएगा। ठीक है, जैसे ये अपने तीसरे में बदलेगा, क तीसरे में, च इसमें तीसरे में, ट इस तीसरे में, त इस तीसरे में और प इस तीसरे में। ठीक है, तो इस तरीके से ये जो क ते लेकर प तक ये अपने तीसरे वर्ग में चेंज हो जाएंगे। जैसे क का बदल जाएगा ग में, तो दिग्गज है यो। ठीक है, तो दिक, क और गज, तो क बदलेगा ग में, दी तो ऐसे ही रहेगा। अब जो यो ग है यो बदला क में, ठीक है, यानी क बदल गया यहाँ पर ग में और ये जो लास्ट वाला ये ऐसे ही रहेगा, तो दिग्गज। ट है, ट बदल जाएगा ड में। ठीक है, जैसे इसमें है सट, ट और यो ड में बदलना है तो सटानन का बन जाएगा सडानन, ठीक है। तय है, तय है जो ये बदल जाएगा द में, तो इसमें देखेंगे हम भगवत, अब ये किसमें बदलेगा, द में, तो भगवद प्लस भजन, ठीक है, भगवत भजन। और जो प है वो ब में बदल जाएगा, तो आप यो प है तो यो ब में बदलेगा तो बन जाएगा अ, यो प बदल का आया ब, और ये जय नु का नु, ठीक है। तो इस तरीके से ये चेंज होंगे। तो पहला रूल क्या है कि जो पहले वर्ग है, यानी कि जो क वर्ग है, च वर्ग है, ट वर्ग है, प वर्ग है, ये अपने तीसरे में चेंज हो जाएंगे। <clears throat> चलो अगला देखेंगे। हम्म, <clears throat> ये कुछ जैसे व, व्यंजन मतलब कि वर्ण दे रखे हैं, जैसे अंतस्थ व्यंजन कौन से हैं, ऊष्म व्यंजन कौन से हैं, इनका आगे यूज होगा, ठीक है। संयुक्त व्यंजन कौन से हैं और आगत व्यंजन कौन से हैं। अंतस्थ व्यंजन जो व्यंजन है, जिन वर्गों का उच्चारण करते समय जीभ मुख के किसी भाग को पूरी तरह से स्पर्श नहीं करती, उन्हें क्या बोलेंगे, अंतस्थ, यानी कि वो जो अंदर ही अंदर हम रह जाएं, ठीक है। तो य र ल व, ठीक है, य र ल व ये अंतस्थ व्यंजन है। फिर ऊष्म, जिन वर्णों के उच्चारण में मुख से विशेष रूप से ऊष्मा, ठीक है, गर्म वायु निकलती है, <clears throat> उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। तो इनके उच्चारण में श्वास की प्रबलता रहती है, ठीक है। तो इनकी संख्या चार है, जैसे स, यानी कि देखो अंदर से वायु निकलेगी, हवा निकलेगी गर्म, स श श ह। फिर है संयुक्त व्यंजन। संयुक्त का मतलब है जो दो से मिलकर बने हुए हैं, दो या दो से अधिक व्यंजनों के मेल से बने हुए हैं। तो ये चार प्रकार के व्यंजन हैं, जैसे अक्ष। अब जो ये अक्ष है ये दो शब्दों से मिलकर बन रहा है, दो वर्णों से मिलकर बन रहा है, इसमें है क प्लस स, ठीक है। अब ये त्र है, ठीक है, त्रिशूल वाला जिसने बोला हम त्र, तो त और र, और ज, ज, ठीक है, तो ज प्लस अय, जैसे संज्ञा या यज, ठीक है, तो ज, ठीक है, ज प्लस अय, और जो श है, श प्लस र, श श्रवण वाला, ठीक है। तो ये हो गया हमारे। फिर उसके बाद है आगत। आगत व्यंजन वे हैं जो विदेशी भाषा के शब्दों से अपनाए गए हैं, जैसे हिंदी भाषा में ड और ढ का प्रयोग किया जाता है।
लेकिन यह मुख्यतः ड और ढ से निकले हैं, लेकिन बोलने में इनका उच्चारण भिन्न होता है। <clears throat> चलो, तो इसमें हमारे ये एक तो अंतस्थ आएंगे, उष्म आएंगे और संयुक्त आएंगे। चलो देखेंगे इसमें। फिर जैसे अभी इसमें जो ये हमारी व्यंजन sandhi है, इसमें और क्या प्रयोग होगा, एक इसमें हमारा नासिका वाले यानी कि न और मैं वाला, इसका भी प्रयोग होगा, यानी कि जिनकी आवाज़ नासिका से निकलती है, न म नाक में बोल रहे हैं जिस नाम, ठीक है, तो ये भी आएंगे। चलो अब हम दूसरा रूल देखेंगे। दूसरा रूल क्या है कि वर्ग के पहले वर्ण का पांचवें वर्ग में परिवर्तन, ठीक है, कि भाई जो पहला वर्ग है उसका जो पांचवा वर्ण है वो कहाँ कहाँ पर होगा, ठीक है। जो हमने शुरुआत में जो चार्ट देखा था तो उसमें पहले वाले में तो पहले का तीसरा, अब ये दूसरा रूल है कि पहला पांचवें में कब बदलेगा, ठीक है। तो कब बदलेगा, जहां पर किसी अनुनासिक, अनुनासिक का मतलब है यानी कि उस पहले वर्ग के बाद यदि आपके अनुनासिक वाले, जैसे हमने नासिका वाले देखे जिनमें न और मैं, जो इससे पहले हम देखा न और मैं, ठीक है, यदि उनके साथ मिलन होगा तो वो किस चीज़ में बदल जाएंगे, क बदल जाएगा ड में, और ट बदल जाएगा अणे में, और त बदल जाएगा, त का न हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे वाक, यानी कि ये कहना चाह रहा है कि जो ये क च ट त प वर्ग वाले हैं ये अपने से पांचवें में कन्वर्ट होंगे। कहाँ पर होंगे, जहाँ पर लास्ट वाला ये जो है ये या तो मैं हो या न हो, तब ये अपने पांचवें में बदलेंगे। तो क का ड कब होगा, जब ये क के मतलब कि दूसरा जो, जैसे हम इसने इकट्ठा करें तो यहाँ पर मैं आवे, ठीक है, यानी कि पहला, पहले का अंतिम क हो और दूसरे का पहला मैं हो, तब ये किस में बदल जाएगा, ड में। जैसे वाक मैं, तो इसको बन, बन जाएगा वांग मैं। ट अणे में बदलेगा तो ट में मैं आया सट मुख, तो यहाँ पे बन जाएगा सर्ण मुख, ठीक है। तय का न हो जाएगा उत, ठीक है, उत मत, ठीक है, तो ये बन जाएगा उन्मत। तो तय के बाद मैं आया तो ये किस में बदलेगा, न में हो जाएगा। जैसे तत् मैं, ठीक है, तो तय किस में, तय तो है जो है ये न में बदलेगा और मैं ऐसा ही रहेगा, ठीक है, तो तन मैं। फिर है चित्त मैं, तो ये तय न में बदलेगा और मैं तो ऐसे ही रहेगा, ठीक है, तो चिन्ह मैं। जैसे जगत नाथ, तो ये तय किसमें बदलेगा, मैं, इसमें न में, ठीक है, तो जगन्नाथ। तो आया समझ में।
तो पहला रूल था पहले का तीसरा, और दूसरा रूल है पहले के जो क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग है ये बदलेंगे अपने पांचवें में। कब बदलेंगे? जब इनके साथ न और मैं होंगे, यानी इनके बाद न और मैं होंगे। <clears throat> तीसरा रूल देखेंगे छ से संबंधित, ठीक है। किसी भी हास्व, जो हास्व शब्द हैं जिनको बोलने में कम समय लगता है, जैसे अ, ठीक है, अ, ई, उ, री, ल, ठीक है, तो मेन है इसमें ये। तो यदि ये सब ये वर्ण है, ठीक है, तो वहां पर क्या आ जाएगा हमारा, किसी भी हास्व स्वर या आ का मेल छ से हो तो वहां पर छ से पहले क्या आ जाएगा, च जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। जैसे स्वच्छंद, ठीक है, तो ये छह दिखाई दिया और इससे पहले क्या आया, व, ठीक है, तो क्या इसको ये किस में बदल जाएगा, ये छह तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन जो ये इनके बीच में क्या आ जाएगा, वो च आ जाएगा, ठीक है। सिंपल सा है कि भाई छह से पहले यदि कोई भी हास्व स्वर हो तो वहां पर हम किस में बदल देंगे, उसने बीच में लगा देंगे च। जैसे ये था ना क व, तो इसमें के अ ये है, मतलब कि इसमें साउंड आ रही है अ की, और प्लस क्या था, छंद। अब इसने बदलेंगे जब हम, स तो ऐसे ही रहेगा, ठीक है, और वह भी ऐसे ही रहेगा। अब इनके बीच में आओगा च, बस, यानी कि आंख मीच कर लगा देना हमने, जित भी लास्ट में छ दिखाई दे तो उनके बीच में लेकर आ जाएंगे फालतू का च, और ऐसे ही रहेगा पूरा। विच्छेद है जो कर वी तो ऐसे ही है, इसके बीच में आ गया च और बन गया विच्छेद। अनुच्छेद है, अनु तो ऐसे ही रहेगा, बीच में लेकर आओगे बस फालतू का छेद, ठीक है, च लगा देंगे वहां पर। तो तीन रूल हो गए। अगला है चौथा, त से संबंधित, ठीक है। यदि तय के बाद यदि च छ हो तो तय का च हो जाएगा, ठीक है। यदि हमारे को तय के बाद च और छ दिखाई दे तो वहां पर हम किस में बदल देंगे, उसको च में बदल देंगे। जैसे उच्चारण, ठीक है, तो उत का तो बन गया च, क्योंकि हलंत में ही हो तो आधा हुआ च, और ये वाला है पूरा, ठीक है, तो बन गया उच्चारण, ठीक है, उच्चारण। अच्छा दूसरा है, दूसरा देख ले हम, उत प्लस चरित, उत का ये ये तो आधा ही च बनेगा और पूरा ये रहेगा, ठीक है, चरित, तो ये बन गया उच्चरित, ठीक है। जगत छाया, तो ये आधे इसमें च में बदलेगा और जो छाया है वो ऐसे ही रहेगा, तो जगत छाया।
समझ में आया होगा, आसान है। फिर है तय का मेल, ठीक है, तो तय का यदि जय झ हो तो तय चय में बदल जाएगा, ठीक है। देखो जैसे सत प्लस जन, ठीक है, तो यहाँ क्या बन जाएगा, ये तय का मतलब शुरुआत में जय, ठीक है, और ये बन जाएगा सज्जन, ठीक है। यदि जय के साथ मेल हो, जय के साथ हो तो जय आएगा, ठीक है, यदि जय के साथ हो यानी कि तय का मेल जब जय और जय और जय के साथ हो तो वो किसमें बदल जाएगा हमारा, जय में। तो जैसे इसमें था सत जन, तो तय है और इसका मेल जय के साथ है तो यो बन जाएगा सजन। अब देख लें हम उत झटिका, अब जय आया है तो ये भी किसमें बदलेगा, जय में, ठीक है, तो उज्झटिका, ठीक है। फिर जैसे उत्ज्वल है तो उत उत यो तय है बदलेगा आधे में, और यहाँ पर भी आधा तो हम आधा लेंगे उत उज्ज्वल, ठीक है। तो जहां पर भी हम का हमारे को तय के बाद या तो जय दिखाई दे या झ दिखाई दे तो वो किस में बदल जाएगा, यो जय में बदल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चौथा रूल। अगला देखेंगे <clears throat> पांचवा, मैं के साथ क्या परिवर्तन होगा। मैं का मेल कैसे लेकर है तक हो, किसी भी व्यंजन से हो तो वहां मैं अनुस्वार हो जाएगा। अनुस्वार का मतलब है कि वो अंक की बिंदी लग जाएगी उड़े, ठीक है। तो ये भी आसान है। तो जहां पर भी हम मैं का मेल कैसे लेकर हा तक करें तो वो किसमें बदल जाएगा, अनुस्वार में। जैसे सम कलन, तो अब जो यो मैं है यो अंक की बिंदी में बदल जाएगा, संकलन। समगति संगति, समचय तो यो संचय, परम तू, ठीक है, तो यो बिंदी में बदल जाएगा, ये वाली बिंदी आएगी, ये ये वाला आ गया, ठीक है, ये इसमें बदल गया, ये संपूर्ण हो गया, ये संरक्षण हो गया, ये संविधान हो गया, ठीक है, यो मैं इसमें बदल गया, ठीक है, और ये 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 है। तो समझ में आया होगा। चलो अगला देखेंगे। अगला है मैं के बाद यदि मैं आए तो मैं में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। यदि मैं के बाद मैं आ जाए, मैं के बाद और कोई आ जाए तो वहां पर बिंदी आ जाएगी, लेकिन मैं के बाद मैं आ जाए तो वो उसमें कोई बदलाव नहीं। अब जैसे सम्मान है तो ये आधा क्यों आया है, क्योंकि हलंत के साथ है, तो सम्मान। सम्मति आधा है यानी कि हलंत के साथ है तो आधा होगा और ये पूरा रह जाएगा, तो ये ये है, ये ये है।
चलो अगला रूल है छठा, स से संबंधित। स से पहले अ आ से भिन्न स्वर हो तो स का क्या बन जाएगा? स, पेट कटा स, ठीक है। तो इसमें देखो सु उ प्लस समा, ठीक है, तो ये बन गया सुषमा। दूसरा है वी प्लस सम, ठीक है, तो ये कहना चाह रहा है कि स से पहले अ, अ या आ से भिन्न, यानी कि इन न छोड़ के इनके अलावा कोई और जैसे यहाँ पर स्वर हो तो स का क्या बन जाएगा? श बन जाएगा, ठीक है। तो उ है ये, वी है ये, ई ई आ रही है ना, वी ई, ये नहीं है इसमें, ठीक है। यदि इनसे छोड़ करके कोई और स्वर आ जाए तो वहां पर क्या बन जाएगा? इस स, यो स इस पेट कटे स में बदल जाएगा, ठीक है, इनको छोड़कर। अभी यहाँ पर देखो ऊ की साउंड आ रही है, सू, वी ई, और ये भी वी, तो वी शाद, तो बन गया ये ई की साउंड आई, ठीक है, छोटी, हाँ छोटी ही है ये, ठीक है, तो छोटी के साथ क्या बन गया अब हमारा विषाद, ठीक है, और ये भी छोटी है, तो यानी कि ये दो ना हो, ए और आ ना हो, और कोई भी हो, तो उनके साथ क्या लग जाएगा यहाँ पे पेट कटा से। तो भाई ये हमारी व्यंजन sandhi थी, तो आशा करते हैं आपकी समझ में आई होगी। अगर नहीं आई हो तो कमेंट करके बताना, और एक दो बार देख लो, ठीक है, तो फिर भी थारे याद भी हो जाएंगी। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। तो अगली जो होगी हमारी विसर्ग sandhi होगी, उसका तीसरा पार्ट आओगा, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बार बार बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat>